नमस्कार, आज हम आपको dc capacitor और AC capacitor का अंतर बताएंगे। यहाँ पर हमने dc capacitor के दो सिंबल दिखाए हैं, और भी सिंबल होते हैं, और dc capacitor एक पोलराइज्ड टाइप का capacitor होता है। यह सिंबल AC capacitor का है और AC capacitor non polarised type का capacitor होता है। वैसे तो capacitor बहुत तरह के होते हैं, लेकिन अधिकतर चार तरह के प्रयोग होते हैं और ये मार्केट में भी मिलते हैं। इसके अलावा एक और supercapacitor होता है। इस चार में जो दो टाइप हैं, aluminium electrolytic और tantalum टाइप capacitor, ये dc capacitor की श्रेणी में आते हैं। और metalized polyester और ceramic capacitor ये ac capacitor के टाइप के होते हैं। यहाँ हमने सैंपल दिखाया हुआ है, tantalum का सैंपल हमारे पास नहीं है। ये aluminium electrolytic capacitor है 1000 माइक्रोफैराडे 25 वोल्ट का। ये metalized polyester capacitor है 2.2 माइक्रो और 450 वोल्ट का। और ये ceramic capacitor है 200 नैनो फैराडे का। जो dc capacitor है उसके अक्रॉस हम सिर्फ DC voltage दे सकते हैं, AC voltage नहीं। AC capacitor के अक्रॉस हम DC और AC दोनों तरह के voltage दे सकते हैं। हम मान लीजिए कोई capacitor है 200 वोल्ट का AC, उसमें रेटिंग लिखी है, तो वो 280 वोल्ट DC ले जाएगा, क्योंकि 200 वोल्ट AC में 280 वोल्ट पीक आएगा ना, तो 280 वोल्ट तक वो ले जा सकता है। और DC में तो हम सिर्फ DC voltage दे रहे हैं। आप ध्यान रखिए, हम बोल रहे हैं voltage, हम करंट नहीं बोल रहे। DC voltage होने पर भी इस capacitor में AC करंट बह सकती है। मैं आपको दो एग्जाम्पल दिखाता हूँ। यहाँ पे हमने AC to DC supply दिखाई है। रेक्टिफायर के बाद यहाँ पे एक electrolytic capacitor लगा है DC टाइप का। तो जब ये capacitor चार्ज होगा तो इसमें DC फ्लो होगी, जब ये चार्ज हो जाएगा तो इसमें करंट बहना बंद हो जाएगा। उसके बाद जब लोड में करंट बहेगी तो ऐसे बहेगी। तो चार्जिंग के समय करंट ऐसे बहती है ऊपर से नीचे, और डिस्चार्जिंग के टाइम करंट ऐसे बहती है नीचे से ऊपर। तो देखिए कभी ऊपर से नीचे से में करंट बह रही है और कभी नीचे से ऊपर, तो AC करंट हो गई ना। तो voltage इसमें DC है मगर इसमें करंट AC बह रही है।
यहाँ ये ऑडियो एम्पलीफायर है और ये स्पीकर का रेजिस्टेंस मैंने दिखाया है। तो इन दोनों के बीच में ये कपलिंग capacitor लगा है। तो इसके अक्रॉस voltage DC होगा, मगर स्पीकर में करंट AC ही बहती है। और वो AC करंट कहाँ से आ रही है? ऐसे। तो इस capacitor में AC करंट बह रही है, मगर voltage DC है, मगर इसके अक्रॉस थोड़ा सा AC voltage का रिपल होगा। अब ये दोनों DC टाइप के capacitor हैं और ये दोनों AC टाइप के। तो एक जो aluminium electrolytic capacitor होता है वो लो voltage का होता है, tantalum भी लो voltage का होता है। metalized polyester आपको हाई voltage के मिल जाएंगे, सेरेमिक में भी लो voltage दे सकते हैं। और ये जो aluminium electrolytic capacitor होता है उसकी कॉस्ट कम होती है। tantalum capacitor महंगा होता है, एक्सपेंसिव है। metalized polyester capacitor भी एक्सपेंसिव होता है। ceramic capacitor लो कॉस्ट होता है, सस्ता होता है। अब जो चार तरह के हमने capacitor बताए उनका कास्ट का कंपैरिजन करेंगे हम। मान लीजिए दस रुपये हैं हमारे पास, तो उसमें आपको एक एक हज़ार माइक्रो पच्चीस वोल्ट का electrolytic capacitor आ जाएगा एक नंबर, या फिर tantalum capacitor one micro twenty five volt का आ जाएगा, या polyester capacitor point three three micro चार सौ वोल्ट का मिल जाएगा आपको। लेकिन जो ceramic capacitor हैं वो लेना है तो पॉइंट वन माइक्रो वाले आपको बीस मिल जाएंगे दस रुपये में। और ceramic capacitor में आप पॉइंट वन का लो या पॉइंट जीरो वन का लो, कास्ट उतनी ही होती है। अब जो DC electrolytic capacitor होता है उसकी हाई कैपेसिटेंस मिल जाएगा आपको, मतलब capacitor की वैल्यू ज़्यादा मिल जाएगी कम साइज में। पॉलिस्टर capacitor जो कि AC है उसमें आपको कैपेसिटेंस की वैल्यू कम मिलेगी। electrolytic capacitor की क्वालिटी बहुत ख़राब होती है, इसमें टॉलरेंस भी बहुत ख़राब होता है, plus minus twenty percent thirty percent मिलेगा। इसमें स्टेबिलिटी भी नहीं होती और इसमें लीकेज करंट काफ़ी होता है। पॉलिस्टर capacitor में कैपेसिटेंस आपको का, कम मिलेगा, मगर क्वालिटी इसकी अच्छी होती है, कम टॉलरेंस का मिल जाएगा, अच्छी टॉलरेंस का। स्टेबिलिटी भी इसकी बढ़िया है और इसकी लीकेज करंट कम होती है। लीकेज करंट का क्या मतलब? अगर capacitor को चार्ज करके रख दें तो उसमें बिना सप्लाई के अंदर लीकेज करंट बहने लगती है, वो लीक होने लगता है, उसको बोलते हैं लीकेज करंट। तो ये जल्दी लीक होगा और ये देर से, तो इसमें capacitor में चार्ज ज़्यादा देर तक बना रहेगा।
अब electrolytic capacitor में सेल्फ डिग्रेडेशन होता है, मतलब रखे रखे वो ख़राब हो जाता है। पॉलिस्टर capacitor में ऐसा नहीं है, वो स्टेबल रहता है। तो इसकी लाइफ कम होती है, इसकी वजह से इसकी लाइफ ज़्यादा होती है। इसमें लॉसेस बहुत होते हैं अंदर, ये गर्म हो जाएगा। पॉलिस्टर capacitor जो कि AC टाइप का है उसमें लॉसेस काफ़ी कम होते हैं। अब tantalum capacitor जो कि DC टाइप का है और ceramic capacitor जो कि AC टाइप का है में अंतर, दोनों की क्वालिटी अच्छी होती है। इस capacitor की स्टेबिलिटी बढ़िया होती है, इसमें लीकेज कम होता है, इसमें भी लीकेज कम होता है। ये आपको अच्छी एक्यूरेसी का मिल जाएगा, यहाँ नहीं मिलेगा। ceramic capacitor में टॉलरेंस बहुत होती है। अगर आप 100 नैनो फैराडे का लेंगे तो वो या तो 70 होगा या 120-30 होगा, बहुत ज़्यादा वेरिएशन होता है। और ये जो capacitor हैं बहुत लो वैल्यू के मिलते हैं। अब supercapacitor क्या होते हैं? ये अल्ट्रा हाई कैपेसिटेंस होता है, सी की वैल्यू बहुत ज़्यादा होती है। आपको 10 लाख माइक्रोफैराडे और 5.5 वोल्ट का करीब आधे इंच से भी छोटे साइज का मिल जाएगा। ये DC टाइप होते हैं, इनकी लाइफ बढ़िया होती है। इसमें electrolytic capacitor के मुकाबले में लीकेज कम होता है। मगर आप बैटरी से कंपेयर करें, बहुत लोग इसका कंपेरिजन बैटरी से करते हैं तो इसमें लीकेज ज़्यादा होता है। और ये बहुत कम voltage का मिलता है, जैसे यहाँ लिखा हमने 5.5 वोल्ट। अब supercapacitor की कास्ट, जो aluminium electrolytic capacitor है वह दस रुपये में मिल जाएगा 1000 माइक्रोफैराड का। जो supercapacitor है आपको 10 लाख माइक्रोफैराडे का मिलेगा, 5.5 वोल्ट का, या करीब 150 से 200 रुपये के बीच में मिलेगा। अब सस्ता कौन सा है ये आप खुद सोचो। अब supercapacitor का यूज जहाँ पे आपको ज़्यादा एनर्जी स्टोर करना हो थोड़े टाइम के लिए, वहाँ पे इसका यूज होता है। या बार बार फास्ट चार्ज और डिस्चार्ज करना हो, या थोड़ी देर के लिए पावर बैकअप करना हो। अब जो electrolytic capacitor है उसको लो voltage DC एप्लीकेशन के लिए यूज करते हैं। अधिकतर ये DC पावर सप्लाई में यूज होता है, रिपल फिल्टर का जो काम करता है। DC टू DC सप्लाई में भी यूज होता है या ऑडियो आउटपुट स्टेज में यूज होता है।
ये जो tantalum capacitor है, ये पॉलिस्टर capacitor से थोड़ा कॉम्पैक्ट होता है, इसलिए वहाँ यूज करते हैं जहाँ पर स्पेस लिमिटेशन हो पीसीबी में DC एप्लीकेशन के लिए। मतलब पॉलिस्टर लगा हुआ है, जगह ज़्यादा नहीं है तो ये लगा दो, कम जगह में काम चल जाएगा। Tantalum capacitor पीसीबी में जो सप्लाई आती है वहाँ पर भी लगाते हैं। अब जो ceramic capacitor है वो भी लो voltage एप्लीकेशन के लिए यूज होता है। जो इलेक्ट्रॉनिक बोर्ड हैं उसमें जो नॉइस होती है उसको फिल्टर करने के लिए यूज होता है। बहुत सारे लगा देते हैं, हर आईसी के लिए एक ceramic capacitor लगा देते हैं। और टाइमिंग सर्किट में यूज करते हैं, वो भी पीसीबी में, जहां टाइम क्रिटिकल ना हो, क्योंकि इस capacitor की टॉलरेंस ज़्यादा होती है। अब metalized polyester capacitor का यूज पावर फैक्टर इम्प्रूवमेंट में करते हैं। मैंने कई फैक्ट्रियां विजिट की हैं जहां पे पावर फैक्टर इम्प्रूवमेंट के लिए capacitor बनाए जाते थे। ये पीसीबी में लो voltage पर ज़्यादा एक्यूरेट टाइम चाहिए तो वहाँ ये वाला capacitor use करते हैं। इसको electrolytic capacitor के पैरेलल में भी यूज करते हैं। क्या होता है, ये electrolytic capacitor है, ये पूरा जो हमने दिखाया है ये capacitor है, मगर उसमें अंदर इंडक्टेंस भी होता है और रेजिस्टेंस भी होता है। ये बहुत ख़राब क्वालिटी का होता है, तो इसकी वजह से इसे आप हाई फ्रिक्वेंसी की करंट नहीं ले सकते। तो ये capacitor पैरेलल में लगा देते हैं, ये लो फ्रिक्वेंसी की करंट देता है DC वाला aluminium electrolytic capacitor, और ये पॉलिस्टर capacitor हाई फ्रिक्वेंसी की करंट देता है। जैसे आईसी बहुत फास्ट ऑन ऑफ हो रहे हैं, उस समय ऑन होते समय या ऑफ होते समय ये काम करेगा। उसके बाद नॉइस फिल्टर के लिए यूज करते हैं, हार्मोनिक फिल्टर में यूज करते हैं। अब आज यहीं समाप्त करते हैं।